हेलो नमस्कार, मैं सी एस देवी आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम महिला पर्यवेक्षक के अंतर्गत सीजी सुपरवाइजर के अंतर्गत मोस्ट आईएमपी MCQ को देखेंगे। वीडियो को आप पूरा देखिएगा, प्रश्नों की संख्या 80 से भी ज़्यादा है, है ना। और प्रश्न जो है ऐसा है कि प्रीवियस ईयर में भी आए हुए हैं और कुछ नए क्वेश्चन भी है जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। इसे आप अपने आप को कंपेयर कर सकते हो, जज कर सकते हो, है ना। और इसी हिसाब से आप अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हो प्रश्नों के आधार पर। और बहुत सारे क्वेश्चन हैं, है ना। वीडियो को आप पूरा देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है और अंत तक देखिएगा। इसमें आज हम कवर करेंगे, देखिए महिला एवं बाल विकास से संबंधित प्रश्न देखेंगे, सामान्य ज्ञान से देखेंगे, हिंदी से देखेंगे, ठीक है। तो इन सब से देखेंगे, है ना। प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और लेवल बहुत ही अच्छा है, वैसे ही क्वेश्चन है जैसे एग्जाम में आते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं, ज़्यादा देरी ना करते हुए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, आप देखिए। घरेलू हिंसा, है ना, महिला संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था। तो कब लागू किया गया था, देखिए आपका, है ना, चारों ऑप्शन आपके सामने है, ठीक है। तो ए बी सी या डी कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर उठाने की कोशिश करिएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर ई सही है, ठीक है। 26 अक्टूबर 2006, ठीक है, वेरी गुड, है ना। देख लीजिए, ऐसे ही लगाते रहिएगा, है ना। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका, देखिए भारत में आंगनबाड़ी केंद्र की शुरुआत कब हुई, तो कब हुई है आप देखिए, जितने भी बहनें हैं, दीदी हैं, है ना, देख रही हैं तो वीडियो को शेयर जरूर किया कीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए भी और हमारे लिए भी, ठीक है। देखिए ए बी सी या डी कौन सा सही है, है ना, ऑप्शन से उठाने की कोशिश करिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, 1975, वेरी गुड। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन आपका, देखिए आंगनबाड़ी केंद्रों में महिला सहायिका, है ना, की नियुक्ति कौन करता है, कौन करता है, राज्य सरकार, ग्राम पंचायत, जिला पंचायत या जनपद पंचायत, कौन सा सही है आपका, ए बी सी या डी, है ना। तो ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, राज्य सरकार, ठीक है। चलिए वेरी गुड, अगला देखिए आपका, देखिए महतारी जतन योजना कब प्रारंभ हुआ, कब प्रारंभ हुआ, है ना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, है ना, डेट याद रखना आपको ज़रूरी है, ठीक है। ए बी सी या डी कौन सा सही है, ऑप्शन से उठाने की कोशिश करिए। 4 मई 2017 सही है, ऑप्शन नंबर ई सही है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका, देखिए चकमक अभियान और सजग कार्यक्रम का प्रारंभ कब हुआ, कब हुआ है, देखिए 16 जुलाई, है ना, 16 जुलाई 2019 है, है ना, या फिर बी है या फिर सी है या फिर डी है, कौन सा सही है, ऑप्शन से उठाने की कोशिश करिएगा। ऑप्शन नंबर, है ना, कौन सा सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है, 25 अप्रैल 2020, बीस, ठीक है। अगला देखिए आपका, देखिए शिशुओं को निम्न बीमारी के बचाव हेतु बीसीजी की टीका दी जाती है, तो किस बीमारी के बचाव के लिए दिया जाता है? टाइफाइड, टिटनेस, तपेदिक या इनमें से कोई नहीं। कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर जो है आपका सी सही है, ठीक है, तपेदिक। वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, देखिए संस्कार अभियान में कितने वर्षों के बच्चों को शामिल किया गया है, है ना? तो कितने वर्षों के बच्चों को, देखिए ए बी सी या डी, है ना, कौन सा सही है आपका? देखिए option number, option number C सही है, ठीक है, तीन से छः वर्ष। ओके, चलिए अगला देखिए आपका, देखिए प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना का प्रारंभ हुआ तो कब हुआ है, है ना? ए बी सी या डी, कौन सा सही है, है ना? ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, ठीक है, एक जनवरी 2017 को। वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, देखिए सुपोषित जननी योजना कहाँ से प्रारंभ हुआ, कहाँ से प्रारंभ हुआ है? ए बी सी या डी, है ना, कोरबा, बस्तर, सरगुजा या दंतेवाड़ा, कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, कोरबा। वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना के तहत, है ना, कितनी राशि नगद स्वरूप प्रदान की जाती है? तो कितनी राशि, ए बी सी या डी, कौन सा सही है आपका? Option number, option number C सही है, ठीक है, सी सही है, ग्यारह हजार रुपये। ओके, चलिए देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, वसंत त्योहार की शुरुआत कब से हुई है? तो कब से हुई है, है ना, 2012, 10, 15 या 8, कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, 2012, है ना। हम लोग और आपसे विनती ये है कि एक और वीडियो बन चुका है, है ना, वो वाला आपका है ना योजना एवं कार्यक्रम महिला बाल विकास विभाग से, तो बहुत इंपॉर्टेंट है वो वाला वीडियो, आप देखे नहीं है तो देख सकते हो, है ना, प्लेलिस्ट बना हुआ है, और प्लेलिस्ट नहीं होगा तो आई बटन में दे दिया हूँ, कहीं से भी लिंक देने की कोशिश करूँगा, आप देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए देखिए आपका दहेज, है ना, दहेज मांगने के विरुद्ध दंड कितनी है? तो कितनी है, देखिए छः माह, ठीक है, या बी है या सी है या डी है, कौन सा सही है आपका? Option number, option number B सही है, ठीक है, छः माह से दो साल। वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, देखिए दहेज का, है ना, पत्नी या उसके वारिसों का फायदा किस धारा में है? तो किस धारा में है, ए बी सी या डी, है ना, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर ए सही है, छः, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पढ़ते रहिए, है ना, वैकेंसी लेना ज़रूरी है, ठीक है। देखिए टोनी पहचानकर्ता को दंड किस धारा में है, है ना, तो किस धारा में है, ए बी सी या डी? ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, पाँच, धारा पाँच। वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, देखिए दहेज, है ना, किसके द्वारा दिया जा सकता है? तो किसके द्वारा दिया जा सकता है, ए बी सी या डी, कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर डी सही है, इनमें से कोई नहीं, ठीक है। चलिए अगला देखिए, देखिए किस वंश ने सर्वप्रथम छत्तीसगढ़ के, हैं, छत्तीसगढ़ से शासन प्रारंभ किया? तो किस वंश ने, ए बी सी या डी, काफ़ी सरल क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है, कलचुरी, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका देखिए छत्तीसगढ़ में सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला वंश कौन है? तो कौन है? वही है आपका सी है ना, कलचुरी, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, देखिए आपका सर्वप्रथम है ना, सर्वप्रथम ब्रिटिश शासन का नियंत्रण छत्तीसगढ़ में कब स्थापित हुआ? कब स्थापित हुआ? ए बी सी या डी, कौन सा सही है? आपका ऑप्शन नंबर देखिए डी सही है, ठीक है, 1818 में। चलिए अगला देखिए, अगला सूबा शासन की शुरुआत हुई तो कब हुई है आपका? 1830 है ना, या 18 या 54 या 88, कौन सा सही है आपका? सूबा व्यवस्था, सूबा व्यवस्था आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, है ना, 1888, ठीक है। चलिए वेरी गुड, ऐसे ही देते रहिए। देखिए निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी विषाणु से नहीं होती? मोस्ट आईएमपी, विषाणु से नहीं होती बोल रहे हैं, ठीक है। देखिए ए बी चेचक, हीमोफीलिया, खसरा या गुल है ना, गुलसुआ, कौन सा सही है? आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, हीमोफीलिया, ठीक है। चलिए जितने भी आपका विज्ञान से है ना, बीमारी हो गया, वायरस हो गया, वायरस का नाम हो गया, तो आपको याद करना है, ठीक है। जितने भी बहनें देख रही हैं प्लीज़ है ना, अच्छे से पढ़ते रहिए और ईमानदारी पूर्वक पढ़िए। देखिए पुनः मराठा शासन की शुरुआत कब हुई? तो कब हुई है? Option number A B C या डी, तो ऑप्शन नंबर आपका कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर जो है, है ना, ई सही है, है ना, 1830, वेरी गुड। चलिए देखिए, देखिए फॉरेस्टर है ना, किसके शासन में छत्तीसगढ़ आया था? तो किसके शासन में छत्तीसगढ़ आया था? ए बी सी या डी है ना, ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर ई सही है, ठीक है, महिपत राव। और जो कोलब्रुक है, है ना, कोलब्रुक आपका केशव गोविंद के समय आया था, ठीक है। चलिए देखिए किसके समय बस्तर छत्तीसगढ़ का हिस्सा बना, है ना, ए बी सी या डी, कौन सा सही है आपका? देखिए ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर आपका बी सही है, ठीक है, दरियादेव, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका तारापुर विद्रोह का नेतृत्व किसने किया? तो किसने किया है? मोस्ट आईएमपी, इसका ट्रिक बना सकते हैं कि तारा जो है वो दल में होता है, ऊपर देखे होंगे ना चांदनी और तारे, है ना, तो तारा दल में होता है, तो ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, दलगंजन सिंह, है ना, हमेशा के लिए याद हुआ कि नहीं जी, ठीक है। चलिए देखिए खट्टे फलों में कौन सी एसिड पाई जाती है? तो कौन सी एसिड पाई जाती है? देखिए ए बी सी या डी, है ना, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर बी सही है, एस्कोर्बिक एसिड, ठीक है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, किसने छत्तीसगढ़ में प्रत्यक्ष शासन की शुरुआत की? तो किसने? ए बी सी या डी, कौन सा सही है? आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, बिंबाजी भोसले, ओके। चलिए अगला देखिए आपका अंतिम कलचुरी शासक कौन था? तो कौन था? देखिए ए बी सी या डी, ऑप्शन नंबर ए सही है, रघुनाथ सिंह, ठीक है।
चलिए अगला देखिए, अगला है आपका देखिए विश्व प्रेस है ना स्वतंत्रता सूचकांक में भारत का स्थान कौन सा था? करंट अफेयर से है ये, ठीक है। तो ए बी सी या डी है ना, है ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, एक सौ बयालीसवा, वेरी गुड। चलिए देखिए आपका आहार में लौह की है ना कमी से हो जाता है, तो क्या हो जाता है, कौन सी बीमारी? Option number A B C या डी, कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, रक्त क्षीणता, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं आप कमेंट्स करके बताइए, ठीक है। ये अगला भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो देखिए ये है आपका निम्नलिखित में से कौन कार्बोहाइड्रेट का एक दमदार स्रोत है, है ना। तो ए बी सी या डी कौन सा सही है? दमदार बोल रहे हैं ना, जितने भी बहनें हैं दमदार बोल रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा है, ऑप्शन नंबर डी सही है, आलू, ठीक है। चलिए अगला देखिए, दमदार बनना है तो वैकेंसी हमको पाना है, है ना, और अच्छे से पढ़िए, टाइम कम वेस्ट करिए, पढ़ना ज़रूरी है, समय कम है, ठीक है। ये आपका मनेंद्रगढ़ जिला है ना, किस जिले से सीमा रेखा नहीं बनाता? तो किस जिले से नहीं बनाता है? ए बी सी या डी, है ना। तो आपका ऑप्शन नंबर है ना, तो मनेंद्रगढ़ ओके जिला अभी नया जो बन रहा है उनके लिए है, ठीक है। तो अभी जो सीमा रेखा बना हुआ है ना नया, उसके लिए तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? नहीं बनाता है बोल रहा है, ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है, सरगुजा, ओके। चलिए अगला, अगला आपका देखिए आपका जवाद तूफान कहाँ आया था? तो कहाँ आया था? ए बी सी या डी, है ना, तो वही है आपका option number, option number A सही है, उड़ीसा, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, अगला है आपका देखिए सर्वाधिक लिंगानुपात किस जिले का है? तो किस जिले का है सर्वाधिक लिंगानुपात? ए बी सी या डी, कौन सा सही है? आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, है ना, कोंडागांव है। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका देखिए आदि का विलोम क्या है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से हिंदी चालू हो रहा है, है ना। आदि का विलोम जितने भी प्रश्न हैं उसका जो आंसर है बहुत ही सावधानी पूर्वक लिया गया है, सोच समझ कर लिया गया है, है ना। और अगर थोड़ा सा भी गलती हो जाता है, इंसानी तो है, है ना, आंसर लेने में अगर गलती भी हो जाता है तो आप जो है विरोधाभास की स्थिति में मूल स्रोत को ही सही मानेंगे, ठीक है। देखिए आदि का विलोम क्या है? तो आदि का विलोम है आपका ए बी सी या डी, कौन सा सही है? आपका ई है ना, आदि का अंत, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही है। देखिए समर्थ का विलोम क्या है? तो समर्थ का विलोम ए बी सी या डी है ना, तो ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, असमर्थ, ओके। देखिए कमल का पर्यायवाचक नहीं है, नहीं है बोल रहा है, तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? देखिए ए बी सी, राजीव है ना, जलद या फिर जलज या इनमें से कोई नहीं, कौन सा सही है आपका? Option number, option number B सही है, ठीक है, जलद है ना, ये नहीं है। चलिए अगला देखिए आपका आकाश कुसुम होना मुहावरे का है ना अर्थ क्या है? क्या है आपका? असंभव काम है ना, या फिर बी या फिर सी या फिर डी, कौन सा सही है? ऑप्शन पढ़िए और जवाब दीजिए। ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर वही ए है, ठीक है, असंभव काम, वेरी गुड।
चलिए अगला देखिए, गाल बजाना मुहावरों, है ना, मुहावरे का अर्थ क्या है? तो क्या है आपका, देखिए गाल बजाना, है ना, तो ए बी सी या डी कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर देखिए ए सही है, ठीक है, डिंग हाँकना, वेरी गुड। चलिए और आंसर जो है अगर आपको पता होता है तो प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, है ना। इसे आप अपने आप को ना अच्छे से कंपेयर कर सकते हो, आपको याद जल्दी होगा, ठीक है। देखिए प्रत्येक, है ना, प्रत्येक कौन सा समास है? तो कौन सा समास है, ए बी सी या डी, है ना। तो option number, option number B सही है, अवयवी, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, चतुष्कोण कौन सा समास है? तो कौन सा समास है? चतुष्कोण, है ना, तो इसमें अंक आया है आपका, अंक ऑप्शन नंबर ए सही है, द्विगु, ठीक है। चलिए अगला देखिए आपका, देखिए सुगंध स्वस्थ, है ना, सुगंध स्वास्थ्य हमारे आसपास संबंधित है, तो किससे संबंधित है ये योजना, है ना? तो option number A B C या डी कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर ए सही है। ये जो योजना है स्थानीय हर्बल दवाइयों से संबंधित है, ठीक है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन आपका, देखिए मैं उसे भूलना चाहता हूँ, है ना, तो कौन सी संज्ञा है? तो कौन सी संज्ञा है, ए बी सी या डी? ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, भाववाचक, है ना, तो ये भाव है तो भाववाचक ही है, है ना। रविवार कौन सा लिंग है, है ना, ऑप्शन नंबर ए, है ना, स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उभयलिंग, कौन सा सही है आपका? Option number, option number A सही है, ठीक है, स्त्रीलिंग है, वेरी गुड। चलिए देखिए आपका, नारी कौन सा शब्द है? तत्सम, है ना, तद्भव, ठीक है, पारसी या अरबी। तो नारी जो है ऑप्शन नंबर डी सही है, अरबी है, है ना। चलिए वेरी गुड। देखिए आपका पुरुष, ओके, पुरुष में कौन सा उपसर्ग है? देखिए प, है ना, option number A, option number B, C या डी, वही है आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर ए सही है, प, वेरी गुड। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए किस उम्र तक की महिलाओं को आंगनबाड़ी केंद्रों, है ना, आंगनबाड़ी केंद्रों की हितग्राही सेवा का लाभ मिलता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, है ना, महिला की उम्र बताना है कब तक, है ना, किसके बाद, ठीक है, तो लाभ कब किस वर्ष तक मिलता रहेगा। तो ऑप्शन नंबर, है ना, कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर सी सही है, 45 वर्ष, ठीक है। चलिए वेरी गुड। अगला देखिए, अगला है आपका, देखिए किसी सहायक, है ना, बाल विकास परियोजना अधिकारी को प्रति माह कम से कम, है ना, कितने दिन दौरान करना पड़ता है, कितने दिन दौरा करना पड़ता है, ठीक है, ये दौरान हो गया, दौरा है, ठीक है। तो देखिए 10 दिन, 12 दिन, 15 दिन या फिर 18 दिन, कौन सा सही है आपका? Option number, option number D सही है, 18 दिन। चलिए अगला क्वेश्चन, वेरी गुड। देखिए राष्ट्रीय है ना स्वास्थ्य सांख्यिकी केंद्र द्वारा निर्धारित मानदंड के अनुसार है ना दस माह की किसी सामान्य स्वस्थ लड़की का वजन होना चाहिए, कितना वजन होना चाहिए? तो इसका जो है जवाब आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। इसका जवाब मैं चाहता हूं कि आप कमेंट्स दें, है ना, तो इसका जवाब कमेंट्स करके बताइएगा जितने भी हैं, ठीक है, जितने भी बहनें दीदी लोग देख रही हैं तो उनका जो है कमेंट्स करिएगा जवाब, ठीक है। देखिए प्रसव के उपरांत प्रथम तीन दिनों तक मां के स्तनों से अमृत तुल्य जो गाढ़ा दूध प्रवाहित होता है उसमें प्रचुर मात्रा में रहता है कौन सा विटामिन? ए, बी, सी या डी, है ना। ऑप्शन पढ़िए और जवाब दीजिए, ठीक है। तो कौन सा सही है आपका ऑप्शन? ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, विटामिन ए एवं सी, ठीक है। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। देखिए शहरी इलाकों में कितनी जनसंख्या पर एक मिनी आंगनबाड़ी केंद्र खोलने का प्रावधान है? तो कितनी जनसंख्या पर? ए, बी, सी या डी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? शहरी इलाकों में पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी सही है, एक सौ पचास से चार सौ तक, ठीक है। अगला देखिए आप, अगला ये है, देखिए साधारणतः है ना कुल जनसंख्या में समेकित बाल विकास सेवा परियोजना के जीरो एक है ना वर्ष के हितग्राही बच्चों की आदर्श संख्या होनी चाहिए, तो कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन देखिए, ऑप्शन ए, बी, सी या डी, कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, तीन प्रतिशत। वेरी गुड। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। तो देखिए आपका आंगनबाड़ी केंद्रों द्वारा है ना निम्नलिखित में से किसका पंजीकरण किया जाता है? तो किसका पंजीकरण किया जाता है? देखिए आपका ए, बी, सी या डी, है ना, कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर आपका है ना डी सही है, जन्म का और मृत्यु का दोनों का, ठीक है। आप याद रखिएगा, मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। देखिए अगला क्वेश्चन, देखिए बाल श्रमिक प्रतिषेध है ना एवं नियमन अधिनियम लागू किया गया था, तो कब लागू किया गया था? देखिए ए, बी, सी या डी, है ना, ये ऑप्शन है, ऑप्शन को अच्छे से रीड करिए और इसका जवाब आप सोचिए दीजिए। मैं फिर भी बता देता हूँ, है ना, ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है, तेईस दिसंबर है ना उन्नीस सौ छियासी को। वेरी गुड। चलिए अगला है आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। देखिए मधुमेह निम्न के ठीक ढंग से है ना काम ना करने के कारण होता है, तो किनके है ना कौन से जो है अंग वो ठीक ढंग से काम नहीं करेगा तो मधुमेह हो जाता है। तो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ए, बी, सी या डी, कौन सा सही है? Option number, option number B सही है, ठीक है, अग्नाशय। ओके चलिए अगला देखिए आपका, देखिए आंगनबाड़ी केंद्रों द्वारा प्रत्येक हितग्राही बच्चों को है ना पूरक पोषण आहार योजना के तहत प्रतिदिन गुड़ की है ना कितनी मात्रा दी जानी चाहिए? कितनी मात्रा दी जानी चाहिए? ऑप्शन ए, बी, सी या डी, कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, दस ग्राम। ओके चलिए अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए आपका सामान्यतः जन्म के उपरांत है ना शिशुओं को माँ का दूध कब दिया जाना चाहिए? तो कब दिया जाना चाहिए? ए, बी, सी या डी, कौन सा सही है आपका?
ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, जन्म के आधे घंटे बाद। काफ़ी सरल क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला देखिए आपका, <clears throat> देखिए नवा जतन योजना क्या है? तो नवा जतन योजना क्या है, है ना, तो option number A B C या डी कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर देखिए, ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है, कुपोषित बच्चों का समुदाय, है ना, आधारित प्रबंधन, ठीक है, तो यही है। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कुपोषण मुक्ति हेतु आंगनबाड़ी केंद्रों से दी जाने वाली सामग्री है। तो क्या है आपका? वही है, है ना, ready to eat, option number A सही है, ठीक है। अगला देखिए, अगला है आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना। देखिए आपका निम्नांकित में तद्भव शब्द है, तो कौन सा है तद्भव शब्द? पक्षी, पुत्र, बावली या शिक्षा। हाँ, ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर सी सही है, बावली, ठीक है, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए, संयुक्त शब्द का विलोम शब्द क्या है? तो संयुक्त का विलोम शब्द है ए बी सी, ये पूर्व परीक्षाओं में आए हुए हैं ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है, है ना, विलोम वियुक्त, ठीक है, वियुक्त। तो देखिए अगला है आपका हथेली पर सरसों उगाना, है ना, तो मुहावरे का अर्थ है क्या है? ए बी सी या डी, है ना, कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, असंभव कार्य करना, है ना, हथेली पर सरसों उगाना, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका निम्नलिखित में शुद्ध वर्तनी शब्द है, तो शुद्ध वर्तनी शब्द कौन सा है? देखिए ए बी सी या D, option number option number C सही है, है ना, शुद्ध है, यथेष्ट, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका कहना, है ना, कहना शब्द का भाववाचक संज्ञा है, तो कहना शब्द का भाववाचक संज्ञा क्या है? इसका भी जवाब आप कमेंट करके बताइए, ठीक है, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका आहार में ओके ओके आहार में प्रोटीन का सर्वश्रेष्ठ साधन है, है ना, तो दाल है, है ना, दालें, दूध, अंडा या सब्जियां, कौन सा है प्रोटीन का सबसे अच्छा साधन? तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, दाल, ठीक है। चलिए देखिए आपका, है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। देखिए आयोडीनहीनता का लक्षण है, तो है ना, कौन सा लक्षण है आयोडीन की कमी से? देखिए ए बी सी या डी, है ना, तो आपका सभी है, ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है, उपरोक्त सभी। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आप देखिए छत्तीसगढ़ टोनही प्रताड़ना निवारण अधिनियम 2005 लागू किया गया था, तो कब लागू किया गया था? ए बी सी या डी, है ना, कौन सा सही है आपका? Option number option number C सही है, ठीक है, 30 सितंबर 2005 से, वेरी गुड। चलिए अगला देखिए आपका, देखिए दहेज संबंधी कानून का उल्लंघन करने वालों, है ना, व्यक्ति को सजा हो सकती है, तो कितने वर्षों की सजा हो सकती है, है ना, तो इसका भी जवाब आप कमेंट करके बताइए, ठीक है। चलिए अगला देखिए आपका, संतरा से प्राप्त विटामिन है, तो संतरा से प्राप्त विटामिन कौन सा है? काफ़ी सरल क्वेश्चन है, option number option number C सही है, है ना, विटामिन सी। Very good. चलिए अगला देखिए आपका, देखिए बच्चों को विटामिन ए की प्रथम खुराक किस उम्र में दी जानी चाहिए? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, है ना। ए बी सी या डी, कौन सा सही है? आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, नौ से बारह महीनों में, ठीक है। चलिए अगला देखिए आपका, देखिए समेकित बाल विकास परियोजना के उद्देश्य को, है ना, प्राप्त करने के लिए प्रदान की जाने वाली सेवाओं की कुल संख्या है, तो कुल संख्या कितनी है, है ना, ए बी सी या डी? ऑप्शन नंबर बी सही है, छः, ठीक है। चलिए अगला देखिए आपका, अगला क्वेश्चन है, आंगनबाड़ी केंद्रों द्वारा अधिकतम कितने वर्षों की उम्र तक के बच्चों के पोषण को ध्यान में रखा जाता है, है ना। तो ए बी सी या डी, कौन सा सही है? आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है, छः वर्ष तक। ओके, चलिए अगला देखिए आपका, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। देखिए हड्डियों एवं दांतों को, है ना, मजबूत बनाने के लिए खनिज, आवश्यक खनिज तत्व है, कौन सा है, है ना। तो option number A B C या डी, ऑप्शन नंबर बी सही है, कैल्शियम। मुझे भी कैल्शियम की कमी हो गई है, इसलिए मैं दवाई खा रहा हूँ, ठीक है। चलिए अगला देखिए आपका, अगला है आपका, देखिए किस विटामिन की कमी से, है ना, बेरी बेरी नामक रोग हो जाता है। तो कौन से विटामिन की कमी से, ए बी सी या डी? ऑप्शन नंबर कौन सा सही है? ऑप्शन नंबर बी सही है, ठीक है, विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पहले हम लोग देखे थे, है ना, शहरी क्षेत्रों में, लेकिन ये है आपका आदिवासी क्षेत्र में, ठीक है, तो सही है। देखिए आपका आदिवासी क्षेत्रों में कितनी आबादी पर एक आंगनबाड़ी केंद्र संचालित किए जाने का प्रावधान है? तो ए बी सी या डी, कौन सा सही है आपका? ऑप्शन नंबर, है ना, डी सही है, तीन सौ से आठ सौ की आबादी पर, है ना। वेरी गुड। चलिए अगला देखिए, अगला है आपका, देखिए आपका, है ना, किसी शिशु को, है ना, विटामिन ए की प्रथम टीका कब दी जानी चाहिए? तो कब देनी चाहिए, ए बी सी या डी? सरल क्वेश्चन है, है ना, ऑप्शन नंबर ए सही है, नौ महीने की उम्र में। वेरी गुड। चलिए तो ये है छोटा सा वीडियो, आशा करता हूँ कि वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो, है ना, आपके एग्जाम के लिए ये काफ़ी हेल्पफुल हो, ऐसा मैं आशा करता हूँ। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ जितने भी बहनें दीदी लोग देख रही हैं वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए, है ना। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए, और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डाउनलोड कर सकते हो, है ना, हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।